अब बहुत शांदार बहुत मज़ेदार और आपका दशेरा बहुत ही शुप कामनाओं के साथ गुज़रा होगा तो फर्स्ट आपने बहुत अच्छे से इन चीजों को मिनाया होगा और आपने अपने जो भी शॉट कमिंग्स है जो भी आपको लगता है जहां इन चीजों में और इंप्रोव्मेंट की शुरू करते हैं तो आज हमारे लास्ट लेक्ट्टर है अब क्या कर सकते हैं तो उसको थोड़ा सा सिंप्लिफाय करने की कुछिश करेंगे और लेक्ट्र थोड़ा सा बढ़ा होगा यह कुछी मैं प्रोकेरियोट्स और यूकरियोट्स एक इसाथ करूँगा जीन रेगुलेशन के लिए और इसमें लोग अपरांस के बारे में डि इससे करेंगे अब आप बात करों जीन रेगुलेशन करना है जैसा कि आपको आपको अल्रीड पता है कि हम लोगोंने अप्लिकेशन ट्रांस्प्शन गवर किया तो उसमें अबने चीज़ी के भी आपका जो डीन है विच इसे एक्टिली कंस्टिंग जीन उसके अंदर होती है ओफिसली जारियस वी अर अल्तिमेटली हमारे सारी वोज चलते हैं तो हम प्र हुआजना पड़ेंगी कि जब हमारे पास एक ही तरीका का डिये ने है एक ही तरीकी का क्या मतलब होता है प्ते हमारे पास में सेल्स आप्स है और ऑफ पर नखें आउड है थे पार्वर आपते हो दिक गोलग है स्क्लेर ग ते रहा एन रेटिना फॉरोईड यह अपनी खुट की अपनी अपने होग अपने हैं लेंस अपना है अपना ओडग अपने अपने होग तीशुल टे स्विशू अविसली अपने इसेट बेशन पर अड़िसेथ, आप क्या रहतु हो mot से एट्मस्टेर से कनेक्टेड है तो कॉरने डी इन हैं तो है त्रिवियल अगर इतने चीज़े बना रहा थो उसके लिए और वही टिक बार निए बार वार अगर इतना एग ऑगा अफुरा प्रतुलेश्ट प्रॉसेस चलगे तो कहने का मतलब यह है कि अगर एक ही दियने है तो अलग अलग cells में वो कैसे काम करता है यह चीज हमारा लिए important हो जाती है और इसी को हम लोग basically gene regulation में समझना ही कुरूश करेंगे that how we actually regulate these genes accordingly कि वो हमारे लिए एक multicellular level of social control developed कर सके बहुत simple सी बात है तो तुमको से इतना सही समिझना है अब इस पर बहुत detail में चार्चा करेंगे हम लोग okay let's come back to the topic now obviously तुम जानते है उसके बारे में इस दे 90 जो कि एक 60 दे की प्रीग सीरीज है इसमें जो notes and test है वह आपको कहां पर मिल जाएंगे आपको आरड़ी पता है उसके लिए आपको कहीं भी नहीं जाना है telegram channel official detox biology search करना है almost 190 के आसपास 190 के आसपास उसमें subscribers है वहां पर को मिल जाएगा ठीक है चलो भीया सीरीज किसके लिए यह यह भी तुम गॉलेटी पता है CSRNet अगर आप तयार कर रहे हो जेजी डबले बिल्स अभी जो होने वाला है यह इसके फॉर्म भीया चल रहे हैं जेजी डबले बिल्स के लास्ट कुछ दिन और बचे है इसकें और 3rd November last year तो अगर आपको इसको फिर टारेट कर रहे हो अच्छा हां यह भी जेजी डबले बिल्स का आता है TIFR होता है Tata Institute of Fundamental Research के लिए जो बायलोजिकल एंटरंस होता है उसका नाम है जेजी डबले बिल्स और फिर आपके पास में आता है आपके आपके पास में आता है आप और फाइदल बंद होगी की बहुत उपर है नीट से बहुत बहुत बेसिक लबल पे है उसमें नहीं आएगा आपका काम है न अगर आप नीट के अस्पारेंट हो तो खूछ टॉपिक साब इससे बएक कर सकते हो बट जाधा टॉपिक आपके काम आएंगे नहीं बहुत भार बात करें हम चलो ठीक है कोई इकत वाली बात नहीं है अगे बढ़ते हुए और विए इसमें जो ऑपरान वाली बात हम करेंगे हां ऑपरान वाली जो बात है यह दो युनिट में आएजी है एक तो अपनी जो अपरोच होगी उसके अंदर मता थर्ड युनिट में और सेकेंड में सेल के टर्म्स में भी ओपरान है तो थोड़ी बहुत में सेल बात की करूंगा कुछ पैसे पूछोंगा जिसका आंसर आपको कॉमेंट में देना है और टेस्ट वगेरा ढंक से दो मैं तुम लोगों की रि सेकेंड अंबर यह सेल का मतलब यह लिए है क्या बेसीक बेसिक और भी क्या है चाहिक बेशल के अदर यह जैसा ने एक जैसी इंपरमिशन है तो फिर हर एक सेल अपने आप को दूसरे सेल से अलग किसे कर लेती है अब हर एक तो यहां पर थोड़ा सा डीटेल में समझा आप अब सेम डीने कैसे होता है हमारा स्मक्राइब और एक तो यह फीमेल गैमिर करता है और यह यह बनाता ये जाइक जैगोड बनाता है अब यह एक जैगोड जो है इसमें हाफ डीने आपका मदर साय हाए अब इन सब यह फडीने 23 च्रॉमोजोंड और वार बार बार बनेंगे तो सेम डीने अब आपके जितनी भ अर्बिसी के अंतर जब मैच्वर बात करते हैं तो उसके अंदर न्यूक्लियस ही नहीं होता है तो वह पर डियने के कहा नहीं कतम हुझा अप्य है एक दूस्री चीज़ अमरी इसको बनाता है इसमें भी इसमें नहीं होता है क्योंकि जब इसका अलग अलग तरीकिया के एक्स्प्रेशन इपो अलग होता है अब यह एको सवाल पूट कर जावने आप है इसका अंसर है जीन एक्सपर्शन है ना देखो क्वेश्चन क्या था पर है पहला क्वेश्चन अपने पास था है कि जब एक जिसी इंफ्रमीशन है तो अलग-अलग cells कैसे काम कर रही है अलग-अलग कैसे वीडियो कर रही है इसक इसका MRN जो और इसका MRN यलो कलर का है तो यह यलो कलर का है मतलब इनके दोनों के MRN यलग-अलग है फिर इस वाले जो और इसको इसको बोला जाता है इसको डिफ्रेंशियल जीन एक्सप्रेशन का मतलब यह है कि यहां पर कोई दो जीन एक्सप्रेशन होरे जो सीडी प्रोटीन मना रहा है यहां पर कोई ऐसा MRN बना रहा है ज्यान रखना मैंने polycystronic अब हमसे नॉर्मल समझ रहे कि कैसे आपका एक ही अलग-अलग functions परफॉर्म कर रही है या अलग-अलग cells परफॉर्म कर रही है विदाउट हैं डिफरेंट हैं अब यह जो rearrangements हैं कि आप बोल रहा हो कि हम यह इसके अंदर यह rearrangement का फाइदा क्या है दो फाइदे इसके पहला फाइदा तो है कि energy बहुत बच जाती रही है energy बहुत बच जाती मतलब क्या है अब जब मालो आपको इस cell के अंदर C product का काम नहीं है तो आप C वाले जीन को मत express करवाओ C वाले प्रोटीन को मत बनवाओ D से आपका काम चल रहा हो जब पर D से काम चल रहा है जब आपका D का क अगरा कितना लगता है तो इस वज़े से हम ऐसे नहीं कर सकते हैं कि सब चलने दो हर दिन उसके अलावा दूसरी प्रॉब्लम जो है वह इस पेस की है अब चाह तुमने सभी सुना होगा कि अगर हम लोग हमारे DNA को खीज दें तो दो मीटर की लेंथ का हमारे पास में DNA है मु अब जब लपेट के रखोगे तो अब प्रॉब्लम यहां पर क्या है जब भी आपको किसी पैटिकुलर DNA को एक्स्प्रस कराना है तो आपने देखो अब यहां पर चीज़ समझी थी ट्रांस्रिप्शन में ट्रांस्रिप्शन करवाने के लिए ट्रांस्रिप्शन बुबल जब आपको क्या करना पड़ेगा जब भी किसी पैटिकुलर DNA को करना पड़ेगा अन्मांट करना पड़ेगा जब लोगे तो आप आपकर क्या करोगे इस पेस जगा गेर अब इतनी सी जगा है आप सोचिँड़ों कि पूरा DNA हमेशा एक्स्प्रस करता रगज़ कितना खोल के रखना पड़ेगा जिवांग लगाओ और जब इतना खोल के रखोंगे तो उसको Nucleus में कैसे रखोंगे in case of eukaryots और इन पर बात की जाए अगर पूरा डिये ने हमेशा unbounded form में रहेगा तो free radicals और वो सब तो ही अपनी जगह पे आप देखो क्योंकि आंगे बोल रहें कि यह बहुत regulated process है तो regulated process तो miss regulation प्रॉसिबल है या miss calculation प्रॉसिबल ml function प्रॉसिबल है क्योंकि बहुत जादा regulated process है आपकी gene expression की जीन regulation की तो अगर इसके अंदर कोई भी गढ़बढ हो जाए तो इससे बहुत अब खतरना खतरनाग बिमारिया हो सकती है सबसे खतरनाग में से एक है cancer अब cancer की तब बात करते हैं तो हमारे पास में दो important gene आते हैं एक होता है oncogene जो proto-oncogene का product होता है और एक होता है tumor suppressor gene इस पर मैं बहुत अच्छे नहीं है एक healthy cell के लिए तो बिल्कुल अच्छे नहीं है और cell के लिए अगर अच्छे नहीं है और organism के लिए तो कैसे होंगी common sense वाली बात है न सब्सक्राइब है कि आपके इस तरीके से हम क्या करते है जीन को regulate करते हैं और यह फायदा मिलता है यह वह बेसिक जीन एक्स्प्राइब रेगुलेशन में क्या फायदा है यह बेसिक से बाप तुम्हारी होगी अब क्योंकि हमारे पास में देखो अब यहां पर मैं थोड़ा सा प्रोकेरियोट वर्सुप्राइब लेके जा रहा हूं तुम अलड़ी पता है कि मैं यह क्यों कर रहा हूं क्योंकि हम लोग पढ़ते हैं तो ज्याद अच्य समझनाती है हम यह बास जानते हैं कि नुक्लेस नहीं होने की वाज़े से यहां पर क्या करता है को ट्रांस्रिफ् साथ होता है और एक वाजे से होता है अपका रहाएशनाई में और नुक्लेस में चलने के हे बास की जानते हैं कि हमारा चभए चलने में चलने बाद है तो इस केस में हम क्या करते हैं हम यहां पर जीन एक्सप्रेशन और जीन रेगूलेशन वह अलग अलग लेवल पर करते हैं हम बात करेंगे लग बहुत सारी पॉसिपलिटीज होगी है तो यहां पे इस एक बैसे से हमारा बेस बनेगा यहां पर बात समय नहीं है नहीं होटा है वह समझ नहीं हुआ समय को बहुत था साथ हो एक साथ हो एक पर्टिकुलर बायो केमिकल पाथवे को रन करने के लिए एक्सपर्स कर रहे हो किसी एक पर्टिकुलर प्रमोटर के के रेगुलेशन में हो अंडर दर रेगुलेशन आफ सिंगल प्रमोटर इसे कहा जाता है ऑपरोन तो इससाइट ऑफ जीन सैट ऑफ स्ट्रॉक्टिरल जीन फिसिकली असोचिएट टूगेदर एक्सपर्सिंग पॉर्टिकुलर फंक्शन स्पिसिफिकल बायो केमिकल फंक्शन अंडर दर रेगुलेशन ऑफ सिंगल प्रमोटर इस बेसिक डेफिनिशन ऑफ अपरोन अरी बास हमें बहुत आसान से नौ इसके दो एक्जांपल अपन करेंगे वैसे चार होते हैं अरो परोन हम नहीं करेंगे हमें एक ट्यार्पी ऑपरोन के बारे में समझ देंगे और हमे कि आरे जारे लिए जिसमें हम लोग डीविये अबीसिटी उल्टा पढ़ लो यह इसके पांच जीन होगे और इसको हमेशा एडीविये लिखना है क्योंकि इसका अरेंजमेंट एडीविये ही होता है लेक उपरोन में तीन जीन्स होते हैं जो तुमके बच्पन से पढ़ र वाला अरेंजमेंट के लिए नहीं है क्योंकि वह क्या दीरे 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 एक्स्प्रेस करता रहता है तो वह एक अलग कहानी है हमारे आज के टॉपिक से अब नहीं है नौ जब हम ऑपर और की बात करते हैं तो एक तो इस्ट्रक्च्रल जीन होगा यहां पर मैंने पांच और तीन लिग दिये लेकिन एक होते हैं यह जीन नहीं होते हैं यह बिसिकली सीक्वेंस होती है न्यू एलिमेंट का मतलब में तुमको पता है मौलीकृवाज हमुआ होता है ऑपरेडर भी सीक्टिंग होता है और यह क्या होता है आपका जहां पर इगूलेटरी प्रोटीन को चीज़ें होती हैती क्हिंद काभड़ करती हैं तीन तरह के मॉलिकुल्स हैं जो आपके प्रपरीटिण के लाते हैं पहला होता है इक्टिवेटर दूसरा होता है रिप्रेसर और थीज्ड इन्डि śm Usa क्या-क्या एक्टिवेटर रिप्रासर इंडिannée एक्तिवेटर आपका सब्सक्राइब करता है जिसे यहां पर लिखा प्रॉपरेटर पर अपकी बाइनिंगर करता है तो जो यूजुली आपके जो एक्तिवेटर बाइनिंगु साइट होती है थोड़ी बहुत ऑवरलाप करती कि से आपके ऑपरेटर से रिप्रेसर करने वाला है यसका ना में रेप्रेसर एक्ञापल के लिए अक्टिवेर बैंडिंग साइट में क्याप केटापोलाई अक्टिवेटिवेटिए क्रोंटिन है या कटापोलायी अक्टिवेटिंग ब्रोटिन लेक्रे सब्स्कार एक्टिू loneliness जो हमारा अन strawberries होने वाला है किसमें होने वाला है inducer leg operon में ठीक है अब देखो जब हम regulatory protein के बारे में बात कर रहे हैं तो यह तो हो गया इक्टिवेटर रिप्रेसर के बारे में बात चीत दो तरहेके के operon होते हैं जिसके बारे में समझना बहुत जरूरी है यह कोता है inducible operon होगे होता है repressible operon inducible operon उसे कहा जाता जिसमें अगर वो metabolite present है जिस से related वो ऑपरॉन function कर रहा है तो उसका expression या transcription होगा जितना metabolite बढ़ता जाएगा उसका transcription उसकी तरह बढ़ता जाएगा एक limit तक और repressible operon का मतलब होता है कि जिस metabolite से अगर वह मेटाबलाइट है और उसका रूप जाता है तो उसको कहा जाता है रिप्रेसिबल ऑपेरों का सबसे आसान एक्जांपल तुम्हारा लेक ऑपेरों है जिसमें जित्ता दादा लेक्टोस रहेगा उत्ते लंबे समय ते आपका एक्स्पेशन चलता रहेगा और रिप् अगर नहीं मेटाबलाइट है नहीं तुम अटोमेटिकली सोच सकते हो तो क्या हो उसका उल्टा ही होगा ना व्यां स्टार्टिंग विधी ट्यार्प ऑपेरों फर्स्ट क्योंकि यह इंपोर्टेंट है और यूज्वली इसमें ज्यादा कांद्विजन होता है लेक्टोस तुमको वैसे भी आता होगा मुझे जहां तक लगता है लेट स्टार्ट विधी ट्यार्प ऑपेरों क्या काम करवा रहा है यह इसका मेजर फंक्शन यह है कि यह ट्यार्प ऑपेरों के अंदर वैसे जीन होता है जो आपके बायो सिंथेटिक एंजाइम्स बनाते हैं और य अगे जाके वह बायो केमिकल पर चलाएंगे जिसको लोग ट्रिप्टोफेंट सिंथेस पाथ पर कहेंगे सही है अच्छान भाष्ट में यह फंक्शन का इसका सिंथेस व्डव्यू मतलब क्या होता है बताते ना वह यह व कौन सा वला है यह क्या बताना इस पर ट्रिप्ट अगर त्रिप्टोफेंट अल्रेडी प्रेजेंट तो आपको उसको और सिंथेस करने के सुरूत है क्या सवाल करो खुछ से अगर तुम्हारा पास अल्रेडी बहुत सारा पानी है पर एक्जांपल बहुत सारा पानी है सब बढ़ी वह तो अगर वापस से पानी आएगा अगले दिन नगर निगम से आता है तो आप इना मतलब मोटर चलाओगे क्या तो फिक जालाना है मोटर सेम इस यह अगर उसके पास अल्रेडी बहुत सारा करने के लिए लेकिन अगरे ड्रेट्टोफें का लेवल लो है कम अधर उसको लग रहा है कि नहीं होता इसमें अगर आपका रिप्टोफेंगी एपसेंस का मतलब बहुत लो हो गया है लेवल तो आपका जो रिप्रेसर है यहां पर दिख उध्यान से सुनना ना तो अगर ट टृप्रेसर से बीड करने के वज़े से रिप्रेसर के अपर इटर के लिए बढ़ायेगा और आर रनी पर्सक्रिप्शन को बन बने का मतलब सीधा सीधा ही है कि आप जो ट्रॉप्रेस्जन की तरह कर रहा ह। तो तरण स्कुछ पारा और रे प्रेशार के साथ लाता है और इसके पेटिए बढ़ाता है और लेकर en Juli और अगर ट्री नहीं है तो अगर नहीं देने करेगा तो तो आगे बढ़ जाएका थे आगे बढ़ जाएगा और जिरे जिरे आपके यहां से EDCBA का MRNA बना के अल्टीमेटली आपके करेगा ट्रिप्टोफाइं चलो करते गा जैसे ट्रिप्टोफाइं हो जाएगा वापस से कहा निका चली जाएगी ट्रिप्टोफाइं अवेलेबल पर और यह साइकल लागातार चलती रहेगी और यह फर्स्ट रेगुलेशन है ट्रिप्रेशर को रिप्रेशर वाला पहला बहुत आसाल है बहुत दिमाग नहीं लगाना है सिधा जिम्पार रिप्रेशर है रिप्रेशर के साथ में ट्यार्प अगर जुड़ा होगा तो वह रोप पाएगा क्योंकि समझा कि आपकां से इंजाएम मिलेंगे कौन से वाले पात्रे के लिए है तो शिकमेट का मतलव होता है जो आपकी तेंदर नाम एक तो एक तो हो गया शिक्किमेट प्रतवे में शिक्किमेक एसवीट से चलोगे तो एक तो फिर अपर इंडोल 3-0-5 पॉसपेट और लास्ट में होगा सैरीजिंग जो भी आप इसको कहना चाहो एक बेशिक रियक्शन समझ लो इंडोल 2-0-1-5 लिया और इसके बाद ने यह एंडॉल्स में से त्रीजित्रोल पस्टट अठ आ दिया इंडॉल्स इंडॉल्स में फिर ट्रीप्टोफेन से बीटा अधिस की बीटा यूनिट जो की B-Gene से यह ने सकर्द को पकड़ा और इंडोल से चोड़ के बना दिया अग्ड बहुत बेसिक रियक्षन है इसमें आर्ट ने क्युक्षिय समझना है कि बी और एका थो एंजाइम उसकी अलफा और बीटा सब्विनित के लिए यह और भी काम करते हैं तो पहले बीटा काम करेगी दियान रखना सोरी पहले अलफा काम करेगी और फिर बीटा काम करेगी ठीक है एक तो वह रिप्रेसर जो पर करता है और यह कब होता है आपका operator करने से क्या करता है यहां पर यह बैठा ना जब यह ट्यार पी कंटेनिंग रिप्रेसर आपका बैठा यह रिप्रेसर आके बैठ गया तो इसने प्रमोटर की सीक्वेंस को पकड़ लिए वाली यह प्रमोटर की सीक्वेंस को पकड़ने की कारा उसका प्रमोटर भी चाम नहीं कर पा रहा है तो को भी एक्स्प्रेशन नहीं होगा इसको अपर ने को रिप्रेशन भूल जिए था एक बेसिक मेंगेजम हो रहा है रेकुलेशन का उसके अंदर हम बोलते है कि आपका ट्रिप अब बता दो कि दूसरा मेकनीशम आपका यहाद रखना है एक तो रर्प आदेशन यहां पर तो समझ लेता है अब इसको बेसिक तरीके से चाहिए बहुत जादा इसमें और अब देखो यहां पर दिख रहा होगा तुमको यहां पर यह जो रहा है लीडर स्टेवेंच्त इसको लीडर सेक्वेंच कहा जाता है कि निया सिक्वेंच कहां पर होती है अपरेटर और आपके फेले इस्ट्रॉक्टर जीन सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें एक पर्टिकुलर जगह आती जिसको लोग एटिन्यूवेटर बोलते हैं क्या बोलते हैं उसको एटिन्यूवेटर आइटिन्यूवेटर का मतलब आप सबहत लोगने इसको वह को फॉने के वजते हैं उसको देख रहे फ़ींगे क्या है इस पर एक्षायन कैसे होता है यहां पर हमारे पास में यहां से हो रही है इस से अब उसके अनौन शिरीन का कोड़न है यह शी शीजित और उसके बाद में यह यह चिन फ by तो थैंट वाला और 11 वाला यह क्या है आपका यह यूजी जी यूजी जी तो टी आर पी कोड़न्स दो करेंगे और यहां पे क्या होगा ती आर्प के लिए कोड करने के लिए अब यहां पर दियान से देना वहापस लेगे जाणा हूं तो फ्लीज यह मत करना प्रभू पहले चाहिए और ट्रांसलेशन को डंस समझी है उसमें हर एक चीज को बहुत ध्यान से समझने के बाद ही यह वाली पिक्चर पहना है यह पिक्चर नहीं समझने नहीं यह सीक्वल है बेसिकली ट्रांस्रिशन के पिक्चर का यहां पर 11 तें तो 11 लेवल पर क्या है अमारे पास में यह यह यहां पर काम करने वाला है यह दो यहां चाहि बताहूंगा ध्यान से समझना है अच्धो कि इसपो फोड़ा सच क्योंकि थोड़ी छोटी में अल देखो ज़र। यहाँ पर दो तरीकी की लोच आपके गया यह बात की जाती है यह दो तरीके की लूपिब मेकनिशम मेकनिशम में अहु – फय की वाली bekommt K B बीच में थर्ड और फॉर्थ के बीच में जो लूपिंग मेकनिसम होगा ना इसको कहेंगे एटिन्युवेटर हो ना और अगर सेकंड रोड थर्ड पैर के बीच में लूपिंग मेकनिसम होता है तो इससे कोई ज्यादा फरक नहीं पढ़ने वाला है आपका ट्रांस्क्रिप् यह हमारे पास में पूरा एक लीडर्म सिक वन से अस तरीके से है पहला हिस्सा है यह यह है यहां और यह तरुण इस तरीके से चार हमने करण करके सिकेंक हो सकती है यह तो यह इस तरीके से हो जाए इसमें सेकंद और फर्ट रूप कर जाये इत्तर हो जाए और आपका EP 2 तर्वा दूसरा हिस्सा झाहते इए और फिर सब्सक्राइब करता है है और ये थरद और फोर्ट में यही तो उन्हों में जो थर्ड वाली चोंगा सकती है और फाली के साथ थर्ड में लूप बनता है तो ये वाला ट्रांस्ट्रिप्शनम कोई दिक्कत नहीं सब्सक्राइब हो एक चirt शिंद॥ बन जाता है तो यह ट्टिनियूएश्र का मिस ले करेंगी आगे किसे सेक्वेंस है और मैंने तुमको बताया था कि अगर आरे ने पॉलिमेरिश के आस पास कोई भी स्टैम लूप होता है तो क्या होगा वह अब जाएगा और होट करने की वज़े से यहां पर बहुत जादा यूरीच सीक्वेंच आ गया तो यह इंट्रंसिक टर्मिनेटर जैसा नहीं हो गया जो अमने प्रोकेरियोटिक ट्रांस्क्रिप्शन में पढ़ा था इंट्रंसिक टर्मिनेटर वैसा ही कुछ हो गया नहीं है भी जैसे कि यहां पर हमने क्या है यह हमारा ड्लेटर सीक्वेंच और यहां से हमारा यह प्लमेर के सब्सक्रिबटार अगहर रहा है और आपका यहां पर आपका आपका मरें के सब्सक्राइब ना लीडर सीक्वेंस का यहां से क्या हुआ यहां से आपका राइबुसों बैठा और इसके बाद में आपका क्या आरेंजमेंट है पूरा का पूरा अगर अगर आपका क्या है पीयार्पी यहां पर कमी नहीं है तो जैसे जिएसे आपका क्योंकि यहां पर कमी नहीं है तो क्या होगा राइबोजों पर बद आउब WIN वह सब्छाएगा जाएगा चाल मेरी सोब RICH यहाँ टे सेट पहुछ जाएगा और क्योंकि वह 양 है थार्टा यह यह तरीके से क्या होगा यह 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 तो जाएगा लेकिन अब दूसरी बात समझो अगर का लेवल लो है कि अगर लेवल है तो आपका ट्रन जो है चार्ज्ट ट्रन फो ट्रिप्टोफेंड जो आपका ट्रांसलेशन के टाइम पर ट्रन जो ट्रन को लेकर आएगा और जो नहीं कुछिश करेगा वो लीडर सेक्वेंस को कंप्लीट नहीं कर पाएगा क्योंकि यहां हो गयाcules और यहां पे कोन रुग्या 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 वह वेट कर रहा है किस में कर रहा है में zwyगे क्यों प्रवाइब्स saudade तो दो होगा से ऐफारनोपिए उसलीन जूड़ा हुआ है लेकिन आया आगे जा चुका है तो आरμयियृआ उर्य शिक्वंस यहां पर था और 556 म Latino चाल थे लेकिन इसका प्रेशर यहां पर पढ़ रहा है यहां पर आई नहीं रहा है अगर ट्रेप्टोफेन के लेवल लो है तो राइबोजोम जो होगा वह आपका ट्रप गोडॉंस पर रूख जाएगा इसकी वज़िए से आपका सेकंड और थर्ड सीक्वेंस के बीच में क्या होग होगी जिससे प्रिवेंट हो जाएगा ओर लोल एबल ट्रिप्टो फैं में कभी भी एड्रेटियूर चीजिस को अर्फ बहुत सब्सक्राइब कि यहीं पर बाते हूँ कि तुम्हारा दिमाग जब्हुरब भागे बहुत इस चीज तरीक हैं अब इस विजह से क्या होगा क् नहीं बन पाएगा और इससे को लिखती नहीं आईगी अना तो लो लेवल पे ऐसी कहानी चलती है यह लेवल पे ऐसी कहानी चलती है आयोब तो यह दो बेसिक रेगुलेशन अपने ज्यान रखना आपने को चिक है स्कॲने तो। नहीं जो नेट्स्जी थीस्थ हम बात कर रहें करें था बियूसी कोंकर ना परेंछेंशन बात करें तो घ्यांपल का जाता इसके अंदर और लेक आपरोन के अगर लोग बात करें तो लेक आपरोन जो उसका मेन फंक्शन का है के टापोलिसम और लेक्टोस को यूज करने का है बात समझना दी लेकिन अब लेक आपरोन में दो इस्तिया यह पहले को पर उनकी कहानी क्या है तो आप देखो जैसे यह तो अब यह को 2 मिटाई पसंद है एक मिटाई यह माद लो जले भी और दूसरी मिठाई को भी लेलो हुआ तो अगर किसी शादी में काजु कटली बनी है अब दूनों पसंद लेकिन काजु कतली ज्यादा पसंद Prof. खांगे हवाँ आवेशा जले भी तो खाएंगे नह तो प्राइमरी चॉइस इनकी काजु कतली है सेंगे सेम केस हमारा इधर भी है लेक्तोस के पहला हमेशा हमेशा प्रेफरेंस होता है लेकिन अगर आप बोलते हो कि यार भी या ग्लुकोस नहीं है हमार पास हम तो यूज आप यूज कर देगा और इससे हमारा डाय अख्चिक कर बाता है डाय जू आप अलग अलग नेगर चलाना पड़ेंगा यूज करना थैंड को तो हो गया ना जीन रेगुलेशन कैसे होता है बूंद हम अब याशे को सब्सक्रांग थिर नहीं है अलगिन क्यों बनाना अप नहीं है when there is no lactose there is absence of lactose in the absence of lactose जो lack repressor होगा लेक रिप्रेसर यह आपके ऑपरेटर पर आके बाइंड करावा होगा और अपरेटर पर आके बाइंड करने के विज़े से आगे नहीं जाने जाने जाएगा यहां से मनना चाहिए यह नहीं बन पाएगा लेकिन जब जब लेक्तोस हैं अब अब नहीं बिल्ग घ्रिप्रेशर जो है आपका लेक्तोस से करता जाएगा यह बहुआ यहां पर होना चाहिए जिसको हम इंड्यूसर कहने वाले हैं क्या होगा यह आपका अपरेटर पर नहीं बैट पाएगा अब जब रिप्रेटर पर नहीं बैट पाएगा तो अपरेटर फ्री यह तो आरे ने पॉलिमेनिस फट से दर जाएगा जैड़ वाएक आपके कारेगा पर नहीं के प्रोटीन के प्रोटिंस बन जाएगे इसके लिए ऐसे समझझो कि यह है एक तुम्हारा कोई कोई आंगन टाइप का है और अपको यहां से बाहर निकलना है क्रिकेट खिलने जाना है लेकिन यहां पर उन्दा बंधा वाए और उन बापा गोल के करें को बाहरा निकलने देना तो आपका रेपरेसर जो है बाब उसको बॉल्ड होगे और बॉल से बोल तो लेने जाएगा इत्की दिर में भाग जाओगे सिंपल से बात से वित्पी सी है तो रिप्रेसर अगर इंड्यूसर के साथ बैटावा है तो वह उपरेटर पर बाइंड नहीं करेगा आप पर ट्रांस्क्रिप्शन चलेगा लेकिन अगर रिप्रेसर जो है वह इंड्यूसर नहीं है तो वह उपरेटर से होगा और ट्रांस्क्रिप्शन नहीं चलेगा तो यहां पर क्योंकि इंड्यूसर जो है उसके आने से आपका लेकश्र चालू हो रहा है इसको कहा जाए अंड्यूसिबल ऑपिरॉन बहुत आसान से बात है रिप्रेसिबल अपिरॉन मेटापोल से हटा दे परक्र जर्फेक्ट और देखो यहां पर तीन से वारे में बात करनी है एक अपना ब्र का ईरी स्कार रहा आरा सुखुम करना है यह being is करना क्यों कृकर लॉक्कों के लौग बढ़े हो स्कूर देना है ऐस्थे क्लेकन रहे होता है कि रेको है कि को पूण सब्सक्राइब देटा तरह काम करेंगा फिर अपने पास में आता है या वह आपका लेक्तोस्स पर्मीचेस पर्मीच क्यों है यूज करना है आपको यह ब्लकी ऑपकी वो डाइरेक्ट लिया आपका cell membrane को प्रॉश नहीं कर सकता है तो आपको क्या चाहिए होंगे आपके किस पर होंगे जैड और वाई पर उपर होंगे तोड़ा से अपन एक नया वर्ट समझ लेते हैं इसको कहा जाता है अब केटाबलाइट रप्रेशन के अगर बात की जाए तो क्यों है क्योंकि इससे एक नया मोटिव समझ में आगा हमको अगर ग्लूकोस प्रेशन्ट है मतलब अगर काजू कतली है तो जलेवी के होते हुए भी जले भी उतनी नहीं खाय जाई ऐगा मतलब काजू कतली है शादी में तब जलेवी को हाथ ने लगाओंगे तो थोड़ी से का के छोड़ दोगे यह सेम केस इकोलाइब में भी होता है अगर ग्लूकोस प्रेजंट है तो लेक ऑपेरॉन जो है लेक्टोस होते वे भी बहुत अच्छे से नहीं चल पाएगा अब इसको ध्यान से समझना मज़ा आयागा तुम को इस टॉपिक में तो कहता वाला इट प्रेशन में बेसिकली इप डैरिस प्रेजंस ऑफ ग्लूकोस यह क्या करेगा आपके उपिरॉन को रिप्रेस करने केकी कोसिश करेगा कैसे हो अब तुम को यह क्या होता है मैंने तुम को एक्टिवेटर वर्ड समझाव था रेगलेटर प्रोटीन में 61 यहिस रिप्रेश करके, टिद्द्द हो जो आनोयगा, कोई आपका एक मॉलीक्यूल होता है जो आपका एटीपी से बनाया जाता है और उसके लिए एक एंजायम लगता है जिसका नाम होता है जो है यह यंका फॉर्मिसण है यह और फिर एक प्रोटीन से जुड़ता जिसका नाम होता है कैप और यह साइकलिक एमपी कैप कॉंप्लेक्स जो है यह आगे जाके फिर आपका प्रमूटर से आप्स्ट्रीम एक्टिवेटर बैंडिंग साइट पर जाके जूड़ता है जो कि जोड़ता है यह जो होता है तो ग्लूकोस का हाई हाई अमाउंट जो है वह एडिनालेट साइक्लेस को बंद करके रखता है क्या करके रखता है इसकी बहुत अच्छी सिग्नलिंग है यहां पर वाली सिग्नलिंग का रोल भी नहीं इतना तो ग्लुकोस जब हाई होता है तो आपका बंद होता तो हाई ग्लुकोस में साइकलिक क्या होगा कम होगा यह बिसिक पॉइंट अब यह सब साइकलिक एंपी क्या प्लेक्स नहीं बन पाएगा तो वह आपका केप बैंदिंग साइट पर जाए भी निप पाएगा अब जो कि नहीं जा पाएगा वो तो देखो यहां पर अब क्या हो यह ध्यान से समझना अगर आपका यहां पर केप बाइंडिंग साइट है सब्सक्राइब क्यां बन सकता ना पर लेकिन अगर लेक्टोस है तो अगर लेक्टोस है तो रिप्रेसर नहीं है क्योंकि इंड्यूसर बनने की वज़े से रिप्रेशर आपका बैठने पाएगा लेकिन अब ध्यान चे सुनना यह बहुत तफ है जब आपका ग्लूकोस होगा तो आपका साइकलिक पर नहीं बैठने के गारण आरेने पॉलीमेरेज आपका क्या होगा यहां से चला तो जाएगा लेकिन यह उतना अच्छा एक्सप्रिशन नहीं दे पाएगा क्योंकि क्योंकि एक्टिवेटर जो है जो इंक्रीज करता है ट्रांस्प्शन लेको पर उनका वो नहीं बैठ आरेने पॉलीमेरेज जो है वह आपका क्या होगा अल्टिमेटली नहीं पाएगा क्योंकि बहुत कम लेवल पर है तो ट्रांस्क्रिप्शन करने की शुरूत ही नहीं है लेकिन अब जल्ले भी भी है और काजु गतली भी है तो आपका क्या होगा अब देखना है अब ध्यान करेंगा तो उसने हटा दिया तो और यह प्रेशर तो बाइंद नहीं कर रहा वह लेकिन आपका जो कैप साइट यह दिखनी कैप साइट इस कैप साइट के उपर साइकली एंप कांप्लेक्स नहीं बनेगा और आपका क्या होगा यहां पर इन फ्रीक्वेंट लिए अब देखो ग्लूकोस लो लेवल पर लेक्टोस हाई लेवल पर बिल्कुल काजु कतली बहुत कम खतम होगी है और आपका जले भी तरफ जाओगे अब देखो लेक्टोस हाई लेवल होने की वज़े से वापस से आपका रिप्रेसर बाइंड ने कर पाया अब कैप सा होगा इन तीनों जीन का गजब वाला ट्रांसक्रिफशन होगा जैडवाए का एक डोनों ट्रांसट्विश अबॉग्था घ्रिकन ग्लूकोस ग्लूकोस नहीं होगा तो डेवल बड़ड कि अजय को इस नहीं बड़ता हुंr सब्सक्राइब करें लोग इस वाले टॉपिक पर घुमाते हैं तो यहां से करना है इसको अभी जो मैंने तुम को एक कॉंसर्ट समझाया है पांच साथ मिनिट का इसको वापस रिवाइंड करो वापस से सुनो कम से करो एक या दो बार वापस से सुनो तब जाके यह दिमांग में बुसेगा बैठेगा ठीक है आगे बढ़ते हैं अब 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 आएक यूकरियोटिक जीन एक्सप्रेशन पर या यूकरियोटिक या अपना लेका फिर फिर उसको बोलेंग गाए फिर रव डा चाहे का या तो द्यूरृंच्रम्फीयोटिशन करो या फिरなんश्रेशन प्रमखे जान्ट्रुलें लेससों है जो यह से लीड है हम चाहिँ होगा है कि मतलब होता है कि अरौन को मतलब होता है कि ऑल्ख़ू वह फरी अराउंड बन जी सिंपल से इस त्रीक है ते हिम लोग आप उसको नहीं बिदल होEMA छोगा ना वह अन्चेंज रहेगा और यह जो एपिजनेटिक चेंजेंस अधे नहीं होते हैं त्होड़े समय के लिए होता है लेकिन हरी टो है तो हैरी टेबल सकते हो क्रोमिजूमलि री अरेंज्मेंट्स से बदल सकते हो जिसके वजए से हम लो कि साथ में खेल के उसका जीन इनक्टिवेशन करते हैं सी पीजी आइलेंड्स इस तरीके से इसके अंदर हमारा खेल जलता है जिसमें बात करते हैं कि यूज्वाली जीन इनक्टिवेशन बगएरा के बारे ना थोड़ा डीटल में समझते हैं इसको देखो यहां पर अगर हम DNA में methylation कर देता है तो हमाया जो होंगे ना वह आपके क्या होंगे और टाइट हो जाएंगे और पैक हो जाएंगे और तुम्हें बात जानते हो कि अगर आपको किसी पर्टिकुलर जीन को एक्स्प्रिस करना है तो उसका टांस्क्रिप्शन ट्रांस्लेशन करना पड़ेगा ग acceptation कामई जीन स्कारीशन का मतलब से ट्रांस्क्रिप्शन होता है तो अगर मैंनलो आपको सिफ MRNA भी बिनाना ना तो आपको उसको खोलना पडेगा ना झळी तो अगर वो बोलेकी ना जीन और तो ऊच़र्ग्शन पर बिल्कुण जक्र शुका हूं तो फिर आप उस खोल ही नहीं पाऊगे तो वो क्या हो जाएगा रिप्रेस या फिर एक्सप्रेस ही नहीं होगा आसा अंगाशा में कहा जाए तो तो अगर आप methylation करते हो DNA का तो इस वज़े से क्या होता है जो histrone होते हैं वो tightly bind हो जाते हैं और bind होने के वज़े से transcription factors होता है तुम जानते हो transcription factors very important है ना तो transcription factors जो होते हैं वो आपने DNA को open नहीं कर पाते हैं और कोई भी gene expressed नहीं हो पाता है पर इसके विपरीट अगर आप histrone का acetylation करते हैं जैसे यहां पर मैंने इसके tails पे acetylation कर दिया है usually आपका जो lysine group होता है उस पर ultimately epsilon पे आपका acetylation बगिरा होता है acceleration अगर आप करते हो तो loose packaging हो जाए देखो यहां पर और टाइट हो गया पास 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 में DNA आगया है यहां पर देखो किता दूर-दूर हो गया यह पूरा एक दूसरे से दूर-दूर का arrangement है इस वज़े से क्या होता है से loose packaging होने के वज़े से आपके यहां पर transcription बेंट के क्या करते हैं प्रोपर तरीके से express करवा पाते हैं तो यहां पर DNA inaccessible होगे methylation से और से इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं हम DNA की sequence को नहीं बिला ज़ेंगे उससे जो interaction वाले प्रोटीन से उनको खेलके हम expression करवा रहे हैं इसको कितने एपिजनेटिक रेगुलेशन अगला आता है आपको बहुत ध्यान रखना है कि इंपोर्टेंट रूर होता है और यहां पर इंट्रेस्टिंग पॉइंट समझो आपको प्रमोटर होता है उसका प्रमोटर साइज बहुत इंपोर्टेंट होता है क्योंकि यह भी आपका जीन रेगुलेशन रेगुलेशन रेगुलेट कर सकता है कैसे अगर जितना बड़ा प्रमोटर साइज होगा तो उतने ज्यादा उसके उपर ट्रांस्क्रिप्शन ट्रेक्टर बाइंड कर सकते हैं और जितने जादा transcription factor bind करेंगे वो उतनी affinities को भढ़ाएंगे कि इसकी RNA polymerase quiz promoter के लिए interesting right now एक दो word और होते हैं enhancers and silencers enhancers उन तरह के proteins को या उन तरह के factors को खा जाता है या उन तरह के DNA elements को usually DNA elements होते हैं यह उन तरह के elements को कहा जाता है जो आपके क्या करते हैं transcription के activity को बढ़ाते हैं इसलिए इसको distal control elements dc e कहा जाता है distant control element क्योंकि बहुत दूर से काम करते हैं और यह उनसर क्या करते हैं transcription को बढ़ाते हैं इसको पास मिले आते हैं इसलिए मैंने तुमको दो वर्ट बताए शेक्टिंग और ट्रांसक्टिंग इलिमेंट्स उसमें इसको अब को इसको समझना कि यूशुवले इनको से क्टिंग जाता है और अक्टिंग एलिमेंट्स भी का जाता है तो कैसे बात करें पोजिशन बात करें वबैसे-व्यक्षाब बदल राता है तो उपडर प्रांस्क्रिप्शन को स्टार्ट कराने में मदद करते हैं जीन एक अभी होने बहुत सिंपल अब अब आपना आधा पोस्ट रांस्क्रिप्शन में या तो आप आरेने पॉलिमेरेस को बिठा दू रप्र बिठा दो हटा दो आपसे जल्दी से तो भी रांस्क्रिप्शन नहीं हो पाएगा एक तो यह तरीका होगा दूसरा आपका इनेंसर और साइलेंसर से लेवल बढ़वा दो साइलेंसर से घाके बाद हो यू के रोट सल रहा है ज्यानक ना प्रोके रोट कतम हो चुका है ना में नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में नौ सी एमरेने मॉडिफिकेशन समने देखे थे जिसको अमने प्रोसेसिंग भी कहा था ट्रांस्पोर्ट फॉम दे नूकलिस से आप रेगुलीट कर सकता हो कब आपको आप देखो चाहिज है एक्जांपल संदो यह आरे अप बाइंडिंग तो दी राइबोजोम बाइंड ही नहीं कर रहा है मानलो यह मारे ने भार आ गया लेकिन राइबोजोम माइंड नहीं कर भार है उससे किसी भी कारण बश अल्टीमेटली क्या होगा वह भी एक्स्प्रेस ने कर पाएंगे यह जो दो फेक्टर में उपर लिग वाइंड और सी यू आरेवाई की जो सीक्वेंस होती पूरी की पूरी और अल्टिमेटली ब्रांच पॉइंट वगेरा कैसे चलता है और उसमें हमारा जो इंटरेक्शन चलता है बुरा तूपाइम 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 वाला वह सारे अलेजमेंट से होते हैं ट्रांस यहां पर यहां पर यहां पर यहां रही है 1 टू 3 पॉर्त वाली एक्जोण चोड़ दी ही यहां पर इस बार मैंने 1 3 और 4 उसकर लिया मैंने 2 वाली एक्जों चोड़ दी है तब क्या होगा इसका अलग तो और यहां पर 1-3-4 का अलग MRNA मिलेगा तो दो अलग अलग तरीके के MRNA होगा एक ही तरीके के MRNA होगा ना एक ही तरीके के HNRNA से जिसको हम लोग हेट्रोन्यूक्लियर RNA बोलते हैं प्री MRNA से पर तो इसके कहने का क्या मतलब है कि आपके यह होगा यहां पर अलग प्रोटिन डेवलप होगा इस वाज़ी से क्या हो आपने रेगुलेट करके तो अलग प्रोटिन डेवलप कर लिए ऐसे अल्टर्रोनेटिव स्प्लाइसिंग के अर्रेंजमेंट्स हमारे बहुत सारे चलते हैं जिसे एक आपका इसमें चलता है फिर अपने थोड़ी बात करें अब मैंने तुमको अभी पीछे बताया था कि दो चीजें जो आ रहे ने की इस्टेबिटी करेंगी किती जल्दी न्यूकले से ट्रांसपोर्ट होता है किसे ट्रांसपोर्ट होता है और फिर आपका राइबुजूम से बाइंडिंग कैसे हो द करेग करेंगे तक दो इसके अंदर देखो हैंपर जो प्रोटीन साह weekend है हमारे पास पर यह तो प्रोटीन होता है आपका फैसे जोड़ा होता है तो आरेने तो अगरेने की बढ़ा देंगे लंबे समय तक वो एक्स्प्रेस करेगा अगें रेगुलेट इसमें डियाएनने और किया हुं मैं इसमें था बरेहा हूा चीज और सम चीज लो किन तरीके में साइलेंस कर सकते हैं माछारणे के छो माईक्रोphone नाम का लो senses मियारने बोलता बनता है जो बनता में अनुइक जोसे तील कितरो Since ψ रिस्क कॉमप्लेख्स मिदलब रन्यूस्ट साइलेंसिंग कॉमप्लेक्स और अपको मार आ इन्डूस्ट साइलेंसिंग कॉमप्लेक्स बैसे लिएापका सेमेंदी साह hammzan करेगा यहूं को विद्दिक्तिक्टकॉल परफेक्ट है अब आजाते हैं अब आपन ट्रांसलेशनल गंट्रोल पर ट्रांसलेशनल गंट्रोल तुम अलड़ी जानते हो कि प्रोटिन कैसा बनाना है इसमें फिर वापस इस्टेवलीटी ओप्रनें इंपोर्टन फेक्टर हो जाएगा बाइंग और रिपोसों भी इंपो पर काम किसे करता है यूशुली होता क्या है अब यह थोड़ा सेल बालोज में घुस्ट्राइब में इतना भी तफ नहीं है जब भी आपको कोई MRN भार आता है तो उसका ट्रांसलेशन शुरू होता है तो पहले आपके साइटोसॉलिक राइबोजन जाकर बैठते हैं तो थ किया जाता है signal sequence कहा जाता है signal sequence वो signal sequence यह डिसाइड करता है कि यह जो protein है जो हमारे नहीं है यह हमारेन का रोटीन का बनेगा ER की membrane पे बनेगा या साइटोसॉल में बनाना है तो सब्सक्राइब करता है तो वहा पर के स्रपी जो होते है सिगनल रिकर्ग्निशन पार्टेकल व मेंद्रेंटे ले जाने में मनुद करती है पूरे के पूरे कॉम्प्लेक्स को MRNA नेसलेंट पेप्टाइट राइबोजूम और उस पर जुड़ जाता है आपका इसके अंदर कौन सा वाला आरेन होता है यह तुमको बताना है ठीक है चलो ना एक बेसिक मेकनिजम समझ लो तो ट्रांसलेशन हुआ थोड़े बहुत आपके यहां पर सिग्नल सिक्वेंस बनाया है थोड़े छोटे से आठ नौ मिन्यों सेड़ का है एक क्वेश्चन और मैं अगर डालना है किसे प्रोटीन को मिन्यों का सिंगनल सिक्वेंस क्या होगा के वहां पर अभी के लिए देखो कितना व्य तैयारी है आपनी लोगे तो प्रांस्पोर्ट पहुंच जाते तो आपके ट्रांस्लेशन वापस रिज्यूम हो जाता है क्या हुआ है यह तो यह होता है यह बहुत सारी चीजे हो सकता है तो राइबोसों की बाइंडिंग हो सकता है राइबोसों बाइंडिंग कर रहा है या फिर उसको रोग गया थोड़े समय के लिए या फिर आपका यह पॉली अडिना लेशन और चैपिंग के फंक्शिन्ग विश्यों को थोड़ा बहुत वेरीबल कर दिया आपको अगर उस मरन को पेटिकलर उस समय पेश्पैस निकराना यहां पर आखरी पॉइंट पर बने हुए प्रोटीन है यहां पर हम बनते हुए प्रोटीन का यहां पर बने हुए प्रोटीन का रेगुलेशन कर रहे हैं तो जो फॉर्मड प्रोटीन है जो ट्रांप्रीशन निंगा हो चुका है उनके बारे में बात करते हैं तीन तरह के रिवल्सपील इनिविशन में बाता है तुमको यह तुमने खुद भी पढ़े होंगे नौन कंप और उनकॉंपरीटिव और और यह टीन मिनीमम इससे में फिर वह में जो प्यारे में बात करते हैं अब देखो इनिविशन का फायदा क्या है रिवर्सल इनिविशन का फायदा है कि जब आपको चाहिए तब आप उसको एक्टिवेट कर लो और जब आपको नहीं चाहिए त पर यहां पर देखो एक तो हो गया एंजाइम एक्टिवीटी का रगुलेशन एक हो गया आपका एडिशन आप ग्रॉप तो द प्रोटीन का ऑपका इंट्रस्टिंग को पॉणस्ट था इसका मुझत यूप इनवीट इंपोर्टेंट यह बहुत इंपोर्टेंट रहे है ने इसकी यहां पर जिसकी वेज़े से क्या होता है उसका डिग्रेडेशन के लिए टैग लगा जाता है तो पर फिर क्या होता है जिस प्रोटीन पर अपने प्रोटीन लिया रिटेशन करते हैं अब यह समयखे प्रोटीन अब यह प्रोटीन होगा यूज़िवली कौन सा था पताओ कौन सा वाला प्रोटीउस वाले प्रोटीन को करने के लिए यहां पर मैंने छोड दिया जगा और फिर क्या होता है प्रोटीन को हम टाक करके यह डाल देता है और यह पूरा भी जाद टोपड़कुर थी हो जाता है ऐसके युबिकृुटिस नेशन हो रहा है जो इसके वज़े से आपका क्या होता है पूरा का पूरुडा प्रोटीन हो अलग तरीके से इसके वीडियो बनाएंगे काम करेंगे तो यह पूरी की पूरी कहानी है आपकी इसमें और भी बहुत कुछे पढ़ने के लिए इसको बहुत ध्यान से सुनना लक्टर को एक बार में इतना चेस समिन में नहीं आएगा प्रॉपर नोट्स बनाओ इसके नोट्स जो तुमको मिलेंगे उनको ढंग से रीड करो और टेस्ट धंग से दो तो थोड़ा और मेहनत करो बहुत धंग से काम करो अब फेस्टिवल हो अब जिबाली पर टोड़ी दिन की शुक्ति ले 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 ना अभी वावस काम पे लग जाओ ठीक हैं तो विद अट नोट इस लेक्टर नेक्स्ट विल विल दिस और टुमारो यू विल फिर्स लेक्टर ऑफ एविल्यूशन मजा आएगा इस उनिट में भी दूंगो एविल स्थिए तोमारो